हालो फ्रेंड्स मैं सलब शब्र उसेन और वाचिंग फिजियो और टॉक दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिलिकॉन आर्ट सपोर्ट पैट के बारे में जिन लोगों को फ्लेट फीट रहता है उन लोग के कई सारे हमें कमेंट्स आ रहे थे कि कुछ ऐसा प् भूलें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और नीचे बैल आइकन के वी बटन को क्लिक करके आप नोटिफिकेशन बैल को ओन कर सकते हैं ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें तो चलिए शुरू तो जिन लोगों को फ्लैट फीट होता है उन लोगों को कई सारी परेशानिया होती है कि वो अपना आर्च जो है वो मेंटेन नहीं रख पाते हैं जो फूट का जो आर्च है वो बना नहीं पाते हैं तो इस प्रॉब्लम का इलाज क्या है देखिए 10 से 12 घंट अगर आप सपोर्ट पैट इस पैट को पहन कर आप लंबे समय तक खड़े रह सकते हैं अगर आपका फ्लैट फीट है तो भी क्योंकि यह जो आर्च है यह आपको आपके जो फूट का आर्च है उसको मेंटेन करने में हेल्प करता है आपकी जो मसल्स हैं उसको एक सही पोस्चर में बहुत आसान है जैसा कि हमने बताया कि आप अपने सॉक्स के उपर भी इसको पहन सकते हैं और जैसे हम सॉक्स पहनते हैं वैसे आपको पहनना रहता है राइट साइड और लेफ्ट साइड इसमें लेबल रहती है जस्त आपको पहनना है और जब आप इसको पहन लेते हैं उ तो दोस्तो इस तरीके से ये support arch आता है, silicone का, तो इस तरीके से ये आपको दिखाई देगा जब आप इसको buy करेंगे, तो just आपको इसको socks की तरह पहनना होता है, और जब इसको आप अंदर की तरफ से देखेंगे, तो यहाँ पर ये silicone का pad लगा होता है, जो कि आपके foot के arch को maintain रखने में help करता है, और जब आप लंबे time तक खड़े रहते हैं, तो इस silicone gel की मदद से आप लंबे time तक अपने foot का जो arch है वो maintain कर पाते हैं, तो दोस्तो इस तरीके से ये product है, इसके उपर right और left दोनों का आपको instruction दे रखेंगे कि कौन सा left pair का है, कौन सा right pair का है, तो इस त specific pair है, उसके हिसाब से इसको right और left पहनना है, और आपका जो arch है, वो ये maintain करने में बहुत help करेगा, तो किस तरीके से पहनना है, देखते हैं, तो दोस्तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी, आप नीचे description box में बताना बिल्कुल न भूलें, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, तो like करें, share करें, subscribe करें, thank you for watching Physio Talk.